Hello and welcome back to top MCQ series of COCO, जिसमें आप जानते हैं हम एमसीक्यू के माध्यम से हम CGPSC का संपूर्ण सिलेबस कवर करा रहे हैं। जो आज का टॉपिक है वो हमारा है साइलोजिज्म, जिसे हम कहते हैं न्याय निगमन। मस्ट have topic है, न्याय निगमन मस्ट have topic है। इसमें से किसी भी एग्जाम आप कोई सा भी एग्जाम ले लेंगे, चाहे आप व्यापम ले लें, चाहे पीएससी ले लें, कोई सा भी एग्जाम ले लें, इसमें कम से कम 2 से 30 प्रश्न आपको निश्चित तौर पे आपको पूछते हैं। न्याय निगमन बनाने के तरीके आपके अलग अलग होते हैं। जो हम सीखेंगे न्याय निगमन को, वो हम सीखेंगे वेन डायग्राम से। वेन डायग्राम इसको बनाने का सबसे प्रभावी तरीका है और उससे जो रिजल्ट्स आते हैं वो एकदम सटीक आते हैं। ठीक है, अब इससे पहले हम दो चीजों को समझ लेते हैं। आपके पास यहाँ पर क्या देगा, स्टेटमेंट देगा। स्टेटमेंट मतलब आपको यहाँ पर क्या देगा, आपको कथन देगा। ठीक है, आप कथन पढ़ेंगे, कथन पढ़ने के बाद आप क्या करेंगे, उससे आप वेन डायग्राम को बनाएंगे। कथन पढ़ने के बाद हम क्या करेंगे, वेन डायग्राम बनाएंगे। उसके बाद जो हमारे पास कंक्लूजन होगा, हम उस कंक्लूजन को इस वेन डायग्राम से क्या करेंगे, मैच करेंगे। ठीक है, उससे हम क्या करेंगे, मैच करेंगे। जो उसको फॉलो करेगा, वो हमारा क्या होगा, निष्कर्ष निकलेगा। जो फॉलो नहीं करेगा वो अनुसरण हमारे पास नहीं करेगा। ये वाला चीज। अब जो स्टेटमेंट है वो आपका दो तरीके से होता है। एक आपके पास होता है पॉजिटिव स्टेटमेंट और एक आपके पास क्या होता है, नेगेटिव स्टेटमेंट। ठीक है, वो आगे हम और पढ़ेंगे कि पार्शियल नेगेटिव क्या होता है, कंप्लीट नेगेटिव क्या होता है, पार्शियल पॉजिटिव और कंप्लीट पॉजिटिव यहाँ पर क्या होता है। अगर आपके पास स्टेटमेंट, कथन अगर आपके पास सकारात्मक है, पॉजिटिव है, तो उसका कंक्लूजन भी यहाँ पर क्या होगा, आपके पास सकारात्मक होगा। मतलब if the statement is positive, conclusion must be positive. और अगर सपोज स्टेटमेंट यहाँ पर क्या हो गया, नेगेटिव हो गया, तो कंक्लूजन भी यहाँ पर क्या होगा, नेगेटिव हमारे पास होगा। कभी भी पॉजिटिव स्टेटमेंट का नेगेटिव कंक्लूजन या नेगेटिव स्टेटमेंट का पॉजिटिव कंक्लूजन हमारे पास नहीं आ सकता। ये पहला चीज हम देखेंगे। दूसरा चीज यहाँ पर क्या होगा, जो भी हमारे पास कंक्लूजन होगा, उस कंक्लूजन में उस स्टेटमेंट का रिपीटेंस नहीं होगा। वो क्या होगा, उसका रिपीटेंस नहीं होगा, उसी प्रकार उसको नहीं बोला जाएगा। ठीक है, उसको उस प्रकार यहां पर क्या होगा, नहीं बोला जाएगा। जैसे अगर सपोज यहां पर आपको स्टेटमेंट में, अगर आपको कथन में दिया हुआ है कि ऑल पेन are pencil, ठीक है, ऑल पेन्स are pencil, ये आपको कथन दिया हुआ है, ठीक है। आपने इससे वेन डायग्राम बनाया और वेन डायग्राम का आपका जो निष्कर्ष निकला है और आपके निष्कर्ष में भी अगर आपको यही दिया हुआ है कि ऑल पेन्स are pencil, भले ही वो आपके वेन डायग्राम से क्या करेगा, फॉलो करेगा, लेकिन यहाँ पर जो निष्कर्ष दिया हुआ है, वो यहाँ पर क्या कर रहा है, उस कथन को यहाँ पर क्या कर रहा है, वहां पर उसका रिपीटेंस हो रहा है। क्या हो रहा है, रिपीटेंस हो रहा है, तो वो एलो आपके पास नहीं होगा। तो पहला चीज यहाँ पर क्या बोला, अगर कथन सकारात्मक है तो उसका जो निष्कर्ष होगा वो भी सकारात्मक होगा, अगर कथन नकारात्मक है तो जो निष्कर्ष होगा वो भी यहाँ पर क्या होगा, नकारात्मक होगा। ये पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने यहाँ पर क्या बोला कि आपके पास स्टेटमेंट जैसा होगा, कंक्लूजन, उसका जो निष्कर्ष होगा वो उसमें रिपीटेंस हमारे पास नहीं होगा, ठीक है। अब सबसे पहला चीज हम यहाँ पर क्या करते हैं, जो हमारे पास बेसिक फिगर बनता है, सबसे पहला बनता है ऑल वाला। सबसे पहला बनता है ऑल, मतलब यहाँ पर क्या बनता है, सभी वाला, ठीक है। जैसे अगर मैं बोला कि ऑल, जैसे अगर मैं यहाँ पर बोला कि ऑल ए आर बी, यहाँ पर मैंने बोला है कि ऑल ए आर बी, तो ऑल के साथ में यहाँ पर क्या दिया, ए दिया हुआ है, ए यहाँ पर बनेगा और बी उसके ऊपर बनेगा। ऑल ए आर यहाँ पर क्या बनेगा, बी। तो सभी का सभी ए यहाँ पर क्या होगा, बी होगा। तो मतलब ए जो सबसेट होगा, ए जो ग्रुप होगा, उसमें जितने भी एलिमेंट्स होंगे या उसमें जितने भी प्रकार होंगे वो सारे के सारे किसमें मिलेंगे आपको, बी में मिलेंगे। तो इसका जो निष्कर्ष होगा ना, ऑल ए आर बी का जो निष्कर्ष होगा वो यहाँ पर क्या निकलेगा, जो आपके पास यहाँ पर क्या होगा, कुछ बी यहाँ पर क्या है, ए है आपके पास मिलेगा आपके पास, ठीक है। तो मतलब जब आप यहाँ से, जब आपका जो पाल्म है, जो आपका हथेली है, अगर वो आपके पास ओपन होगा, अगर वो ओपन होगा तो आप ऑल में जाएंगे, और जब उसका संकुचन होगा इस तरीके से होगा तो वहां पर क्या होगा, कुछ होगा। जैसे यहाँ पर क्या होगा, ऑल ए आर यहाँ पर बी है इसलिए यहाँ से ऐसा गया है, और इधर से आए हैं तो कुछ भी यहाँ पर क्या होगा, ए होगा, ठीक। ये हमारे पास पहला बनता है ऑल वाला, ठीक है। जो दूसरा बनता है हमारे पास, वो बनता है सम वाला, कुछ वाला। सम मतलब कुछ वाला। जैसे अगर सपोज मैंने बोला कि सम ए आर बी, ये पहला मैंने यहाँ पर क्या बोला था, पहले मैंने यहाँ पर बोला था कि ऑल ए आर, यहाँ पर मैंने बोला बी बोला। अब अगली बार यहाँ पर क्या बोला हूँ, सम ए आर बी। तो ये वाला पोर्शन ए का हुआ और ये वाला पोर्शन बी का हुआ, मतलब ए का कुछ भाग किस में समाया है, बी में समाया है, तो ऑब्वियसली बी का कुछ भाग भी यहाँ पर क्या होगा, ए में समाया होगा। तो इसका मतलब दो अलग अलग ऐसे ग्रुप है, उस ग्रुप में दोनों ग्रुप में कुछ सिमिलरिटीज है जो आपको इस जगह आपको मिल रही है। ठीक, क्लियर हुआ। जो तीसरा बनता है वो बनता है नो, मतलब कोई नहीं। ये हमारा तीसरा इस तरीके से बनता है। जैसे अगर मैं बोला कि नो पेन is pencil, अगर मैं बोला कि नो पेन is pencil, तो पेन का पोर्शन अलग है, पेन का पोर्शन अलग है और पेंसिल का पोर्शन अलग है, दोनों कोई सा इंटररिलेटेड नहीं। जैसे मैं अगर बोल दिया कि नो ए is B, अगर मैं बोला कि नो ए is B यहां पर बोला, तो ये ए और ये जो बी है, ए एक अलग ग्रुप है उसके जो एलिमेंट्स होंगे, बी एक अलग ग्रुप है उसके जो एलिमेंट्स होंगे, दोनों में कोई भी चीज यहाँ पर क्या होगा, कॉमन हमारे पास नहीं होगा। ठीक है, ये तीन बना। जो चौथा बनता है, जो चौथा हमारे पास बनता है वो बनता है सम not. Some not मतलब कुछ नहीं। जैसे कुछ ए बी नहीं है, कुछ ए बी नहीं है, ये हमारे पास बनता है। ठीक है, तो यहां पर क्या बनेगा, ये ए है और ये बी है, ये ए है और ये बी है, ये पोर्शन इस तरीके से हमने कर दिया। तो इसका मतलब ए का जो ये वाला पोर्शन है ना, वो निश्चित तौर पे वहां पर क्या हमारे पास बी नहीं है हमारे पास। ठीक, क्लियर हुआ। अब इसके बाद जो अगला चीज जो आता है वो हमारे पास ये आता है कि जो अगला चीज है वो हमारे पास आता है कि जब हम उसको सॉल्व करेंगे, तो हमारे पास दो केस होता है। ठीक है, एक आपके पास यहाँ पर क्या होगा, कंफर्म केस होगा, कंफर्म केस होगा, और दूसरा केस यहाँ पर क्या होता है, पॉसिबिलिटी वाला केस होता है। कंफर्म और पॉसिबिलिटी वाले में केस क्या होता है कि जब हम कंफर्म वाले में बात करेंगे तो इसमें आपके पास एक ही फिगर बनेगा, चाहे आपका स्टेटमेंट 1 हो, 2 हो, 3 हो, 4 हो, 5 हो, आपको कितने भी स्टेटमेंट दिया हुआ है हमेशा फिगर एक ही बनेगा। और जब आपके पास पॉसिबिलिटी वाला केस होगा, जब आपके पॉसिबिलिटी वाला केस होगा, या वाला मतलब या वाला केस होगा, या देगा अपने पास या अथवा देगा, या देगा या फिर क्या देगा, अथवा देगा। तो पॉसिबिलिटी में आपके पास एक भी बन सकता है, दो भी बन सकता है, तीन भी बन सकता है। और जरूरी नहीं कि आपके पास दो स्टेटमेंट दिया हो तो आपके पास दो बने, तीन दिया है तो तीन बने, ऐसा कुछ कंपल्सन नहीं। कभी कभार ऐसा होता है कि तीन स्टेटमेंट दिया, चार स्टेटमेंट दिया, दो स्टेटमेंट दिया, उसका एक ही फिगर बन सकता है आपका, ये भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, मैक्सिमम नंबर्स ऑफ फिगर्स यहाँ पर होगा, मैक्सिमम नंबर्स ऑफ फिगर्स यहाँ पर होगा। जैसे अगर सपोज कंफर्म केस वाले में अगर बोला, कैसे पहचानेंगे कि ये कंफर्म केस है कि पॉसिबिलिटी वाला केस है? अगर ये जो या है, ये आपको ऑप्शन में दिया हुआ, ये आपको ऑप्शन में आपको दिया हुआ है या, ठीक है, आपको ऑप्शन में यहाँ पर क्या दिया हुआ है, या दिया हुआ है। जैसे आप देखेंगे, जैसे ये क्वेश्चन, ठीक है, आंसर कैसे देना है आपके पास, आंसर आपको देना है if only one follows, ठीक, if only two follows, if either और केस आ गया है ना, और आ गया है, और यहां पर क्या आ गया है, या आ गया है। अब अगर सपोज हमारे पास ऑप्शन में या आ गया है तो ये जो केस है वो केस किसका है, पॉसिबिलिटी वाला केस है। किसका केस है, पॉसिबिलिटी वाला केस है। तो पॉसिबिलिटी वाले केस में हम यहां पर क्या करेंगे, मैक्सिमम हम जितने फिगर बना सकते हैं, हम मैक्सिमम जितने फिगर बना सकते हैं, हम मैक्सिमम नंबर ऑफ फिगर्स यहां पर क्या करेंगे, उसको मिलाएंगे। ठीक, ये हमारे पास पहला काम। और अगर सपोज, हाँ, अब जैसे यहां पर ये वाला, अब इसमें आते हैं, ऑप्शन जो दिया हुआ क्या है, ऑप्शन जो दिया हुआ है आपके पास क्या दिया हुआ है, क्या दिया है, 1 and 2, 2 and है ना, 2 and 3 है, ये 2 and 3, 2 and 3 है, ओनली 3 है, ऑल दिया है और नन दिया हुआ है। क्या इसमें कहीं पर भी और का या या का उपयोग हुआ है? और या का उपयोग नहीं हुआ है। तो इसका मतलब ये कौन सा केस है, कंफर्म केस है। तो इसमें आपके स्टेटमेंट आपके कितने भी दिए हो, स्टेटमेंट आपके कितने भी दिए हो, फिगर हमेशा कितना बनेगा, एक ही बनेगा। इस चीज को अपन याद रखेंगे। ठीक है, क्लियर मैं जो बोलना चाह रहा हूं, मतलब अगर आपके पास स्टेटमेंट के ऊपर यहां पर क्या होगा, डिपेंड होगा। ठीक है, अब दूसरा कंफर्म में कैसा बना, अगर मैं सपोज बोला, मैं बोला कि कुछ ए बी है, कुछ ए बी है और कुछ बी सी है, कुछ बी सी है, तो यही फिगर बनेगा। और हम क्या करेंगे, इसका एक ही फिगर बनेगा, यही से निष्कर्ष निकालेंगे। तो ए का संबंध बी से है, बी का संबंध ए से है, बी का संबंध सी से, सी का संबंध बी से है, सी का ए से कोई रिलेशन नहीं है। ठीक है, अब अगर सपोज यही पॉसिबिलिटी वाले केस में दिया हुआ है, क्या बोला है कि सम ए आर बी, कुछ ए यहां पर क्या है, कुछ ए यहां पर क्या है, बी है, कुछ बी यहां पर क्या है, सी। ये पहला केस बनेगा। दूसरा केस यहां पर क्या बनेगा, कुछ ए यहां पर क्या है, बी है, मतलब बी का कुछ पोर्शन किस में समाया है, ए में समाया है, ए का कुछ पोर्शन बी में समाया है। अब बी का कुछ पोर्शन ए में, बी का कुछ पोर्शन सी में समाया है, बी का कुछ पोर्शन किस में समाया है, सी में समाया है। तो ये हो सकता है कि बी का वो पोर्शन जो ए में समाया हो वो सी में समाया हो, ये आपके पास हो सकता है। क्लियर हुआ? बी का वो पोर्शन कहां पे समाया आपके पास, यहां पर इस जगह आपको समाया है, ये आपका हो सकता है, पॉसिबिलिटी आपके पास केस है, ये आपके पास हो सकता है। तो ये आपके पास क्या हो सकता है, आपके पास ये अलग अलग तरीके से ये आपको मिल सकते हैं आपके पास ये अलग अलग, ठीक। तो अब यहाँ पर क्या हमारे पास दो केस हो गया। अब कंक्लूजन जब मिलाएंगे, अगर कंक्लूजन में, अगर जो कंक्लूजन है वो इसको भी जस्टिफाई करेगा और इसको, दोनों को जस्टिफाई करेगा, दोनों को जस्टिफाई करेगा तो कंफर्म, तो वो राइट माना जाएगा। और दोनों में किसी एक को जस्टिफाई करेगा, सिर्फ इसको कर रहा है इसको नहीं कर रहा है, या इसको कर रहा है या इसको कर रहा है, तो वो या में माना जाएगा, ठीक है। वो हम प्रश्न बनाएंगे तो आपको वो और क्लियर होगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको कॉन्सेप्ट और क्लियर आपके पास हो जाए। हम जैसे जैसे प्रश्न बनाएंगे तो वैसे हम क्वेश्चन को साथ में बनाते हुए जाएंगे, ठीक है। ध्यान से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Let's come to the question. पहला और दिया हुआ है, है ना, हमारे पास और दिया हुआ है या दिया है, इसका मतलब मैक्सिमम नंबर ऑफ फिगर्स अपन बनाएंगे। हो सकता है कि जरूरी नहीं कितने ही बने आपके पास, ठीक है। क्या क्या दिया, some notebooks are books, some notebooks are books. ये आपके पास नोटबुक है और ये आपके पास बुक है, आपको ये बोला है। All books are papers, all books are papers, ये बुक्स जितने आपके पास पेपर है, ठीक है, ये हमको दिया हुआ है, ठीक। अब बोला है सब नोटबुक्स are paper, कुछ नोटबुक पेपर है क्या? बिल्कुल सही है। कोई कागज नोटबुक नहीं है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि नो पेपर नोटबुक नहीं। यहाँ पर क्या होगा, ये तो जब ये यहाँ पर बी के ऊपर यहाँ पर पी चढ़ाएगा तो एन को तो क्रॉस करके आएगा ही ना भाई। तो यहाँ पर क्या होगा, सिर्फ पहला सही होगा, तो हमारा आंसर क्या होगा, केवल एक अनुसरण करता है। ध्यान से देख लीजिएगा, दूसरा या दिया है मतलब पॉसिबिलिटी वाला केस है। All huts are mention, all huts are mention, all mansion are temples, all mansions are temples। ठीक, अब ये हमको दिया, अब यहां से क्या क्या बन सकता है। ऑल हट्स are mention दिया हुआ है, पाम ओपन हुआ, ऑल हट्स are क्या हो जाएगा, टेम्पल। ऑल हट्स are यहां पर क्या होगा, टेम्पल, क्योंकि हट से अगर मैं टेम्पल में आ रहा हूं तो यहां पर क्या होगा, ऑल होगा। अब टेम्पल से मेंशन में आया, टेम्पल से मेंशन में आया तो भी कुछ होगा, और टेम्पल से हट में आया तो भी कुछ होगा, और इस मेंशन से हट में आऊंगा तो भी यहां पर क्या होगा, कुछ होगा। Some temples are huts, some temples are huts, बिल्कुल सही है क्योंकि संकुचन हो रहा है। Some temples are mansions, some temples are mansions, बिल्कुल सही है क्योंकि यहाँ पे उसका भी संकुचन हो रहा है। तो बोथ फॉलो कर रहा है हमारे पास, ये दोनों फॉलो कर रहा है। क्लियर हुआ दोनों क्वेश्चन, ध्यान से देख लो। चलिए अगला, अभी दो दो स्टेटमेंट है, धीरे से अपने पास तीन स्टेटमेंट वाला बस आगे आएगा। All pens are pencil, all pens are pencil, ये भी या वाले है ना। No pencil is a cap, no pencil is a cap. अब भाई पेंसिल ही कैप नहीं है और पेन तो इसके अंदर में समाया है, ठीक है, पेंसिल और कैप का कोई संबंध नहीं है, और पेन जो है ना, पेंसिल और कैप का संबंध नहीं है और पेन पेंसिल के अंदर है, तो इनका रिलेशन तो बन ही नहीं सकता। ऑल कैप्स are pencil बिल्कुल गलत है, पॉसिबल नहीं है। सम कैप्स are pencil बिल्कुल नहीं है, दूर दूर तक यहां से कोई सा भी आपके पास नाता नहीं है, तो दोनों फॉलो नहीं कर रहा है, ये हमारा आंसर होगा फोर्थ वाला। ठीक, now the next one, अब आपके पास तीन वाला आ गया। ठीक, अभी तक अपन दो दो कर रहे थे, ठीक, अब हम थोड़ा बड़े हो गए हैं, अब तीन तक पहुंच गए हैं। अच्छा ये देखिए ऑप्शन में कहीं पर भी और नहीं दिया है। पहले जस्टिफाई कैसे, सबसे इंपॉर्टेंट है सिलोजिज्म का आपका सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन है कि सबसे पहले आप ऑप्शंस को चेक करेंगे कि ऑप्शंस में क्या दिया। अगर आपके पास ऑप्शंस में या दिया हुआ है, ऑप्शंस में या दिया हुआ है और दिया हुआ है या अथवा दिया है, इसका मतलब वो यहां पर क्या है, वो आपके पास कौन सा केस है, आपके पास पॉसिबिलिटी वाला केस है, पॉसिबल आपका कुछ भी आपके पास हो सकता है। ठीक है, और अगर सपोज आपके पास और नहीं देगा तो वो कंफर्म केस है, तो आपके पास सिर्फ एक ही फिगर बनेगा, इसको याद रखना है। अब और दूसरा इंपॉर्टेंट चीज, यहां पर आपको जो भी दिया आपको तथ्य, जो भी आपको तथ्य दिया आप मान के चलेंगे वो सत्य है, वो आपको भले ही पॉसिबिलिटी मतलब लॉजिकली वो आपका संबंध आपका वो नहीं हो सकता। जैसे मैं बोल कि सभी भेड़ बकरी है, ये सॉरी सभी बकरी कुत्ते हैं, तो पॉसिबल नहीं ना सब बकरी कुत्ते हैं, लेकिन वो आपको स्टेटमेंट दिया तो आपको मान के चलना पड़ेगा वो सही है आपके पास। ठीक है, तो इररिस्पेक्टिव विदाउट लॉजिकली आपका जो स्टेटमेंट होगा उसको हम सही मान के चलेंगे। ठीक, ये अपने को आप पहले से अपने को मेंशन करके रहेगा।
दूसरा, आपको जो स्टेटमेंट दिया हुआ है सिर्फ आपको उसी से मतलब है, कोई भी नया लॉजिकली वो सही हो, ठीक है, या साइंटिफिकली आपका सही हो, हमको उससे मतलब नहीं है। हमको जो दिया हुआ है कंडीशन, जो स्टेटमेंट में दिया हुआ है, हमको सिर्फ उससे मतलब है, हम सिर्फ उसी को लेके चलेंगे, ठीक। Now statement is all drops are liquid, all eye drops are liquid, all eye drops are liquids, ठीक, लिक्विड्स, ठीक। Some eye drops are ear drops, अच्छा ये आई है, ये आई और ये ईयर ड्रॉप्स। अब सिंपल सी बात है, अगर उसको आई तक पहुंचना पड़ेगा, इस लिक्विड को यहां पर क्या करना पड़ेगा, लिक्विड्स को यहां पर क्रॉस करना पड़ेगा, लिक्विड्स को क्रॉस करना पड़ेगा। Some eye drops are drinkable, drinkable का बात ही नहीं हो रहा ना भाई, यहाँ तो ड्रिंकेबल का बात ही नहीं हो रहा, ठीक, यहाँ पे आई ड्रॉप्स से लिक्विड्स का बात हो रहा है। Some ear drops are drinkable, तरल है, अपने को उससे मतलब ही नहीं है, है ना। All liquids are eye drops, all liquids are eye drops नहीं, लिक्विड्स आई ड्रॉप क्या हो जाएगा, कुछ होगा, कुछ भी फॉलो नहीं कर रहा है, कुछ भी फॉलो नहीं कर रहा है, तो अपना आंसर यहां पर क्या होगा, नन, ठीक है, okay. Now only one, only two, only, हाँ ना, कंफर्म केस है ना, कंफर्म केस है, ये वाला केस क्या कंफर्म केस था, ये भी कंफर्म केस है। Nail polish is a cosmetic, nail polish is a cosmetic. अच्छा, बहुत बार ये भी हो सकता है कि आपके पास बिना वेन डायग्राम बने आप लॉजिकल भी उसको निकाल सकते हैं, ठीक है। बहुत बार ऐसा होगा कि आपके पास वेन डायग्राम नहीं बनेगा और उसको आपको लॉजिकल डिडक्शन आपको करना पड़ेगा, ठीक। नेल पॉलिश is cosmetic, बिल्कुल सही है। No cosmetic is a powder, no cosmetic is a powder, बिल्कुल सही है। Some powders are medicine, some powders are medicine, ठीक है, क्योंकि आपके पास ये आपके पॉसिबिलिटी वाला केस नहीं है, इसलिए मेडिसिन को अपन लोग यहाँ नहीं मिला सकते। Some powders are medicine, some powders are cosmetic, नहीं। No cosmetic is a powder, no cosmetic is a powder, तो पाउडर कॉस्मेटिक बन सकता है। अच्छा, conclusion, some powders are cosmetic, some powders are cosmetic, नहीं। Some medicine are nail polish, नहीं। Some cosmetics are nail polish, nail polish is a cosmetic, nail polish cosmetic का एक भाग है, तो कुछ कॉस्मेटिक यहां पर क्या होंगे, नेल पॉलिश होंगे। सम कॉस्मेटिक्स बिल्कुल सही है। ओनली थ्री फॉलोज, ये हमारा आंसर होगा, ठीक है, क्योंकि नेल पॉलिश कॉस्मेटिक के अंतर्गत है, नेल पॉलिश कॉस्मेटिक है, नेल पॉलिश कॉस्मेटिक्स के अंदर आ रहा है, तो कॉस्मेटिक्स का कुछ भाग यहां पर क्या होगा, नेल पॉलिश का होगा, ठीक है। Now the next one, try this one.
याद दिया है, पॉसिबिलिटी वाला केस है। All fish are tortoise, no tortoise is a crocodile, no tortoise is a crocodile, ठीक है। No crocodile is a fish, no crocodile fish, crocodile fish का संबंध है क्या? नहीं, बिल्कुल सही है। No fish is a crocodile, no fish is a crocodile, बिल्कुल सही है, दोनों बिल्कुल सही है, ठीक। तो बोथ 1 and 2, ठीक है। अगला, ठीक, all scooters fly, all trucks fly, all trucks fly, some scooters fly, some scooters fly. अच्छा, ऑल फ्लाई और ट्रक्स बोलूंगा तो होगा ना, ठीक। ऑल ट्रक्स फ्लाई है ना, all trucks fly, some scooters fly, all trucks are scooters संबंधी नहीं है भाई। Some scooters do not fly, कथन आपके पास यहाँ पर क्या है? आपके पास कथन पॉजिटिव है और निष्कर्ष यहाँ पर नेगेटिव, पॉसिबल नहीं है आपके पास, ठीक। तो दोनों आपके पास अनुसरण नहीं कर रहा है, दोनों अनुसरण आपके पास नहीं कर रहा है। All good workers, all leaders are good team workers, all leaders are good team workers, all good team workers, अच्छा, all good team workers है ना, ऑल वर्कर्स है ना, मतलब वही all good team workers are good orators, good orators, ठीक है। Some good team members are leaders, some good team workers, बिल्कुल सही है, सब टीम वर्कर्स लीडर्स बिल्कुल सही है, conclusion. All good orators are leaders, नहीं, all good orators are leaders अपने पास दोनों में संबंध ही नहीं है आपके पास, तो केवल एक अनुसरण करता है, ठीक। कभी कभार क्या करेगा आपको इस तरीके से कंफ्यूजन करेगा ना, याद रखना।
चलिए ये भी यह वाला है। Some papers are pen, some papers are pens, angel is a paper, ठीक है, एंजल एक पेपर है, एंजल जो है, एंजल एक पेपर है। Angel is not a pen, या वाला है ना, हो सकता है। Some papers are pen, some papers are pen बोला ना, सम पेपर्स are pen, और एंजल यहां पर क्या है, पेपर का एक भाग है, तो एंजल पेन हो सकता है, है ना। Angel is a pen confirm है, angel is a pen, sorry, angel is a pen हो सकता है, हो सकता है। Angel is not a pen ये भी आपके पास हो सकता है, ठीक है ना, ये भी आपके पास हो सकता है, दोनों में आपके पास कुछ भी हो सकता है, है ना। बोल सकता हूँ इसका पेन हो सकता है, पेन आपके पास नहीं हो सकता, ठीक। अगला, Lata is a very beautiful and intelligent girl और she is very good, ठीक है। लता क्या दी अपने पास, लता के बारे में बात हो रहा है, एक ब्यूटीफुल और इंटेलिजेंट गर्ल है, लता एक सुंदर और बुद्धिमान लड़की है और वह बहुत अच्छी है, ठीक है। सुंदर, बुद्धिमान और अच्छा, तीनों अलग अलग क्वालिटी है, इस चीज को याद रखना। All beautiful girls are intelligent, नहीं, लता is a beautiful, सिर्फ लता के बारे में बात हो कि इंटेलिजेंट और ब्यूटीफुल है, तो ऑल ब्यूटीफुल गर्ल्स इंटेलिजेंट अपन नहीं बोल सकते। Beauty and intelligence are essential factors of goodness नहीं है, अलग अलग है। ऐसा कोई जरूरी नहीं कि जिसका दिल अच्छा हो, है ना, उसका चेहरा और वो इंटेलिजेंस, आपको दिमाग भी आपके अच्छा हो, ऐसा आप नहीं बोल सकते। और यहाँ पे इसलिए क्या होगा, कोई अनुसरण नहीं करता है। Now the next one, all writers are lawyers, सभी लेखक वकील हैं, ठीक है। अच्छा ये कंफर्म केस है ना, कंफर्म केस है। All writers are lawyers, all writers are lawyers, all readers are lawyers, all readers, all readers इसके अंतर्गत आएंगे, ठीक है। अगर सपोज ये आपके पास अगर या वाला केस आता ना, तो यहां पर एक और फिगर बनता, ये ऐसा, यहां पर W, यहां पर R और यहां पर L, ये ऐसा बनता, ये लॉयर के साथ में, ठीक है। तो अभी हमको इसका मतलब नहीं है, ये कब होगा, ये पॉसिबिलिटी वाले केस में लेंगे। Some lawyers are readers, some lawyers are readers, बिल्कुल सही है। सम रीडर्स are writers, नहीं, यहां पर नहीं, सिर्फ एक ही सही है आपका ये वाला, तो केवल एक अनुसरण करता है।
चलिए, all players are doctors, all players are doctors, ये भी कंफर्म केस है। ऑल प्लेयर्स are doctors, सभी खिलाड़ी डॉक्टर हैं। All players are doctors, are doctors, ठीक, okay. Some doctors are actors, some doctors are actors, okay. Some doctors are player as well as, some doctors are player as well as actors, बिल्कुल सही है। डॉक्टर ये भी है और डॉक्टर ये भी है। कुछ डॉक्टर यहाँ पर क्या है, कुछ डॉक्टर खिलाड़ी भी हैं और यहाँ पर एक्टर भी हैं। ऑल एक्टर्स are doctors नहीं, ये बिल्कुल सही नहीं है, सिर्फ पहले वाला आपको फॉलो कर रहा है, ठीक। चलिए, all skaters are good swimmers, skaters good swimmers, sorry all skaters, sorry all skaters, all skaters are good swimmers, good swimmers, skaters are good swimmers. All good swimmers are runners, all good swimmers are runners, ठीक है, okay. Some runners are skaters, बिल्कुल सही है। Some skaters are good swimmers नहीं, ऑल है, ऑल है, ठीक है ना। ऑल यहां पर क्या होगा, होगा, ठीक, ऑल तो यहां पर नहीं होगा। सम गुड स्विमर्स are उल्टा होगा ना, some skaters are good swimmers नहीं होगा, ऑल वाला होगा, ठीक है। तो अपने पास सिर्फ ये करना। अगला, some buses are four wheelers, some buses है ना, some buses are four wheelers, all four wheelers are vans, all four wheelers are vans, ये अपने को दिया है। Some vans are buses, van और बस मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है। सम बसेस और वैन्स मिल रहा है क्या? सम बसेस और वैन्स बिल्कुल सही है। Some vans are buses, some buses are vans, ठीक, बिल्कुल दोनों आपके पास सही है, तो दोनों फॉलो करना। All crows are birds, all crows are birds, ठीक। All peacocks are crows, all peacocks are crows, मतलब पीकॉक इसके अंदर चला गया है, ठीक। All peacocks are birds, all peacocks are birds, all peacocks are birds, peacock से बर्ड में जा रहे हैं, बिल्कुल सही है, ऑल पीकॉक्स are bird, ठीक है। All birds are peacocks, all birds are peacocks, birds peacock यहाँ पर क्या होगा, कुछ होगा, तो ये हमारे पास नहीं।
क्लियर हुआ?